आज की स्वाइप लेफ्ट स्वाइप राइट की डेटिंग ऐप की जनरेशन में प्यार जैसा फील देने वाले ऑप्शंस तो काफ़ी अवेलेबल हैं डेटिंग ऐप्स पर, लेकिन आपको प्यार का वो पैशनेट, अनकॉम्प्लिकेटेड, सीरीन यानी कि प्योर और सिक्योरिटी वाला फील देने वाला आदमी ऐसे डेटिंग ऐप्स पर मिलना, उफ, ढूंढने में जान निकल जाती है। निधि निधि की लव मैरिज हुई थी और फिर शादी ख़त्म हुई बहुत ही अगली डिवोर्स में। तभी से उसका इंसानों पर से उसका जो जजमेंट है, उसका कॉन्फिडेंस भी हिल गया। ऊपर से आज का ये डेटिंग ऐप का कल्चर उसने इसे इतना कंफ्यूज कर दिया है कि उसे समझ नहीं आता है कि डेटिंग ऐप्स पर जब वो डेट्स पर जा रही है तो वो रोमांटिक ज़्यादा फील कर रही है या फिर आदमियों के मिक्स्ड सिग्नल्स को डिकोड कर रही है। प्यार कब इतना कॉम्प्लेक्स हो गया? कोई इंसान जब आपको पसंद आए, उसके साथ वक्त पता ना चले, उसके बिना घड़ी की सुइयां रुक सी जाएं, जिंदगी के हर छोटे बड़े फैसलों में जब उसका चेहरा आपके सामने आए, यही तो प्यार है। निधि को आज ऐसा लगता है कि बॉलीवुड ने जो हमें प्यार की डेफिनेशन सिखाई है ना, भाई आज के आदमी तो उसका बेयर मिनिमम ही दे पाते हैं। स्पेशली तीस के बाद इंसानों को ये क्लियर हो जाता है कि उन्हें क्या नहीं चाहिए, लेकिन जो चाहिए वो मिल नहीं रहा होता है, और जो मिल रहा होता है वो मन को भा नहीं रहा होता है। ऐसे में अचानक से निधि की लाइफ में एंट्री होती है सचिन की। पहली मीटिंग में सचिन निधि को अपने लाइफ के बारे में वो इन्फॉर्मेशन देता है जिसे शायद वो पहली मीटिंग में ना भी देता तो चलता। लेकिन सचिन का कहना था कि अगर डेटिंग से आगे बढ़कर रिलेशनशिप में जाना है तो सब चीज़ें क्लैरिटी के साथ देनी होंगी। आज का सवाल, what are the signs he is deeply in love with you? Sign number one, clarity. पहली डेट के बाद अक्सर आज के डेटिंग कल्चर में कौन पहले कॉल करे, कौन पहले मैसेज करे की ऑकवर्डनेस होती है। तीस या पैंतीस साल के बाद लोगों में ईगो भी उतना ही बढ़ जाता है। But Sachin called Nidhi early morning, और वो भी वीडियो कॉल। इससे पहले कि निधि अपने दिल में सचिन के लिए थोड़ी सी जगह पाती, दूसरे दिन सचिन पूरे दिन के लिए गायब हो गया। निधि ने मन ही मन मुस्कुराते हुए सोचा, ये भी डेटिंग ऐप वाला ही निकला, फिर से एम आई ए। लेकिन शाम को सचिन का कॉल आया। I am sorry sorry यार, पूरा दिन I was too busy, lunch भी मिस हो गया। तुमने खाना खाया? साइन नंबर टू, बिजी सब होते हैं, पांच सेकंड लगते हैं मैसेज ड्रॉप करने में, लेकिन कभी-कभी इंसान ना आपसे तसल्ली से बात करना चाहता है, आपका चेहरा देखना चाहता है, वो पांच सेकंड की हड़बड़ी नहीं चाहता है, वो पांच मिनट की ढंग से बात चाहता है। लेकिन अगर इंसान आपको कह रहा है कि वो बिजी है और फिर उसके बाद फ्री होते ही सबसे पहला ख्याल आपका आया है, that means sign number two, he is deeply in love with you.
दो दिन के बाद सचिन ने एक्सेप्ट किया कि उसका मूड ना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। निधि बहुत खुश हुई। She was pleasantly surprised, not because Sachin का मूड अच्छा नहीं है, but for the first time उसने ये देखा कि किसी आदमी को अगर वो डेट कर रही है, the man has the guts and the courage to express his emotions in words and not by going M I A, यानी कि missing in action. Sign number three, आदमी एक्सप्रेस कर सकते हैं। फिर उसके बाद दोनों में पहला आर्ग्यूमेंट हुआ, दोनों ने पहला जॉइंट डिसीजन लिया, पहला झगड़ा भी हुआ। बट इन सभी कॉन्वर्सेशंस में एक चीज थी और वो था respect and a sense that यार हम एक ही टीम में हैं। Sign number four and a very important sign कि जब सामने वाला इंसान अपने फ्यूचर में आपको देखता है तो वो आपको अपनी टीम में समझता है। एंड ऑन that note मैं निधि और सचिन की ये लव स्टोरी को यहीं पर छोड़ती हूँ। आप एक ओपन एंडेड नोट पे आप मुझे बताइए कमेंट करके कि क्या ऐसे साइंस होते हैं जिनसे आपको ये समझ में आए that a man, specifically a man is deeply in love with you. Both man and women can contribute by commenting below.